नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। बीते कई दिनों से NCERT विवादों के केंद्र में है। इस पर एक तरफ शिक्षा के सांप्रदायिकरण का आरोप लगा, जिसके तहत मुगलों का इतिहास हटाने की बात हुई, वहीं दूसरी तरफ साइंटिस्ट ने अपनी चिंता जाहिर की कि जिस तरीके से चार्ल्स डार्विन के एवोल्यूशन की थ्योरी को हटाया गया। लेकिन जब हम डिलीट किए हुए चैप्टर्स को देखते हैं तो हम पाते हैं कि Partition जैसा इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट भी जो है वो अब बच्चों को नहीं पढ़ाया जाएगा। इन्हीं सारी चीज़ों पर बात करने के लिए हैं आज हमारे साथ जेएनयू की प्रोफेसर Sucheta Mahajan. उनसे हम बात करेंगे और समझेंगे कि ये जो पूरे डिलीट किए गए चैप्टर्स हैं उनको, उनका महत्व क्या है और वो बच्चों को क्यों पढ़ने चाहिए थे। अ, सुचेता मैम, न्यूज़ क्लिक से बात करने के लिए आपका शुक्रिया। अगर मैं आपसे, अ, मतलब पहला ही सवाल पूछूं आपसे कि जब भी बंटवारे की बात होती है ना, तो ये, अ, लोगों के जहन में ये आता है कि बहुत ज़्यादा खून खराबा हुआ था और हम ये कहें कि ये बुरा वक्त था भारत के इतिहास के लिए।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
अ, अगर आप किसी पेरेंट्स को समझा रही होती कि, अ, बच्चों को, चाहे वो बारहवीं के बच्चे हैं या फिर सेवन्थ एट के बच्चे हैं, उनको बंटवारा क्यों पढ़ाया जाए, तो आप क्या कहेंगी?
हम्म, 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 हम्म। देखिए, दो बातें हैं इसमें। पहली बात तो बंटवारा और आज़ादी, ये दोनों एक ही सिक्के के दो अलग-अलग पहलू हैं।
हम्म। दो पहलू।
अगर हम आज़ादी की बात करते हैं तो ये हो ही नहीं सकता कि हम बंटवारे की बात ना करें।
हम्म।
अ, अगर हम राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो राष्ट्रवाद के साथ-साथ जो, अ, रिलीजियस नेशनलिज्म था, जो मतलब उन धार्मिक, अ, बेसिस पे लेके जो राष्ट्रवाद था, जैसे मुस्लिम लीग की politics या हिंदू तरफ से देखा जाए तो Hindu Mahasabha, RSS की politics, उनकी राजनीति, तो ये हम अलग नहीं कर सकते।
हम्म।
मुझे लगता है कि ये दौर जो है, ये दौर केवल एक बुरा दौर नहीं था, ये दौर ऐसा भी दौर था और हमें इसलिए पढ़ना चाहिए क्योंकि उन, उस दौर में मानव के जो बहुत अच्छे जो वैल्यूज़ थे, जो उनकी, जैसे कि इतने उदाहरण आते हैं जिसमें एक दूसरे की मदद करने के, हेल्प है, हारमोनी लोगों ने कैसे बनाई, सिख डॉक्टर है वहाँ पे धर्मपुर में बैठे हुए, इनकी एग्जाम्पल इस बुक में दिए हैं।
हम्म, एक दूसरे की मदद करने के
तो अगर बच्चे उसके बारे में, Partition के विभाजन के बारे में पढ़ते तो उनको एक तो ये पता लगता। दूसरी बहुत ही अहम बात यह है कि साम्राज्यवादी जो ताकतें थीं उन्होंने हमारे देश का बंटवारा किया। ये हमें समझना बहुत ज़रूरी है। ये क्यों समझना ज़रूरी है? क्योंकि नहीं तो क्या होता है, ये पाकिस्तानी जो इतिहासकार है वो कहते हैं कांग्रेस और गांधी जो है वो विभाजन के लिए जिम्मेदार थे, उन्होंने क्यों नहीं रोका।
हम्म।
और जो यहाँ से जो राष्ट्रवादी इतिहासकार हैं, भारतीय जो हैं, वो पूरी उंगली अपनी जो है वो केवल जिन्ना साहब और मुस्लिम लीग पे रखते हैं कि उनकी जो अलगवादी नीतियाँ थीं उसकी वजह से उन्होंने गृह युद्ध शुरू किया, उन्होंने डायरेक्ट एक्शन किया।
हम्म। एक्शन डे
तो उन्हों तो ये जो पूरे आ, उस पीरियड में, आज़ादी से पहले के पीरियड में जो फूट डालो और शासन करो की जो नीति थी, जो ये सफल रही, ये साम्राज्यवादी ताकतें तो आज़ादी के बाद भी नहीं गई, केवल उनका रूप बदल गया।
हम्म।
पहले राजनीतिक साम्राज्यवाद था, अब आर्थिक साम्राज्यवाद और सांस्कृतिक साम्राज्यवाद चलता रहा। अंग्रेजी का पूरा इतना डोमिनेशन, हमें कॉमनवेल्थ में रहना वगैरह वगैरह। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जो आज की जो पीढ़ी है वो इस चीज़ को समझे कि हम किस अंतर्राष्ट्रीय माहौल में रह रहे हैं, जिसमें यूएस का कल्चरल डोमिनेशन, हॉलीवुड का पूरा हमारे ऊपर जो कल्चरल एक एक हेजमनी है, और इसको ये बहुत सी चीज़ें इसमें आती हैं।
हेजीमनी
पाकिस्तान को हिंदुस्तान से लड़ाना, मुस्लिम को हिंदू से लड़ाना, ये हमारी पूरी केवल राजनीति में नहीं, हमारी पूरी हिस्टोरियोग्राफी में, हमारी पूरी जो इतिहास धारा है और हमारा जो एक माइंडसेट और पर्सपेक्टिव है, ये चलता रहेगा।
तो अब इसमें एक जो चीज़ है ना जो जिसकी तरफ आप इशारा कर रही थी कि बंटवारा जो है ऐसा नहीं हुआ कि अचानक से एक दिन दो लोग बैठे और उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान का बंटवारा कर देते हैं। तो अब जब हम इस चैप्टर को देखते हैं बंटवारे के को लेकर, उसमें हम पाते हैं कि कई तरीके के रोल थे।
हम्म।
एक तरफ मुस्लिम लीग थी, दूसरी तरफ RSS थी, Hindu Mahasabha थी, कुछ जो है कंजर्वेटिव सेक्शन जो है आर्य समाज के भी थे, है ना।
हम्म।
ये जो पूरे जो संगठन थे इनकी क्या भूमिका थी अगर आप बता पाएँ तो?
देखिए, इनकी जो भूमिका थी, ये हम लड़ाई जो ख़त्म होती है ना द्वितीय विश्व युद्ध, उसके बाद से शुरू हो जाता है, जिनको हम वॉलंटियर संस्थाएं कहते हैं, ये RSS, Hindu Mahasabha, उसमें मुस्लिम लीग के नेशनल गार्ड भी आ जाते हैं। लेकिन एक मिनट के लिए अगर हम हिंदू वाली संस्थाओं की बात करें तो ये बहुत ज़्यादा जैसे जैसे दंगे बढ़ते हैं वैसे वैसे ये जाकर उनका काम होता है कि वहाँ पर दंगाग्रस्त जो इलाके हैं, जैसे मैं आपको उदाहरण दे रही हूँ नोआखली का, गांधी जी वहाँ गए और वहाँ पर उन्होंने पूरी एक हारमोनी लाने की उनकी कोशिश थी, पदयात्रा करते थे, रोज़ सुबह निकलते थे।
हम्म।
वहाँ पे कौन थे? वहाँ पे जब मैंने किताब के लिए मैंने ये गांधी जी का जो वध हुआ उसके बारे में रिसर्च की तो मुझे एक नाम दिखा वहाँ, विष्णु करकरे। और वो विष्णु करकरे जो थे वो उन अंदर जो ग्रुप था, कोर ग्रुप, जिन्होंने साजिश की थी गांधी जी की हत्या की, उनके वध की, वो उसमें शामिल थे।
गांधी जी की हत्या की हत्या की।
वही विष्णु करकरे थे जो महाराष्ट्र से चलकर इतना बहुत सारा सिंदूर भर के बोरियों में लेकर गए और क्या काम था उनका, जाकर हिंदू स्त्रियों को वहाँ पे देना और कहना कि ये जो है आप माताओं के लिए हम लोगों ने, महाराष्ट्र के लोगों ने ये भेजा है। कहने का मतलब है कि एक होता है बाम लगाना जब कोई चोट लगती है, कोई जख्म होता है उसको भरने के लिए। ये आइडिया था कि जाकर वहाँ पे पूरा जो सांप्रदायिक, जिसको हम पोलराइजेशन कहते हैं, उसकी भावना कैसे बढ़े। गांधी जी का क्या कहना था? गांधी जी का कहना था कि नहीं, जो औरतें यहाँ पे या जो रेफ्यूजी हिंदू जो मारे गए हैं और जो मतलब क्षतिग्रस्त हैं, वो अपना गाँव ना छोड़ें और जो मुस्लिम संप्रदाय के लोग हैं वो आकर उन्हें कहें कि हम आपकी जान की, आपकी प्रॉपर्टी की रक्षा करने की हम आश्वासन देते हैं, हम उसका उत्तरदायित्व लेते हैं। तो उनका आइडिया था दोनों संप्रदाय को मिलाना। Hindu Mahasabha RSS वालों का पूरा इरादा था दोनों कम्युनिटीज को अलग करना। जब रेफ्यूजी आने लगे पंजाब की तरफ से खासकर, तो RSS की जो पूरा रोल था वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया दिल्ली में। एक टाइम ऐसा था, एक तो हम बात करते हैं कम्युनल रायट की, ये कम्युनल दंगा नहीं था, ये एक सांप्रदायिक दंगा नहीं था केवल, तभी ये वर्ड हम गृह युद्ध या सिविल वॉर कहते हैं।
हम्म।
उन्होंने एक पूरी साजिश बनाई, जो मैंने बुक जो RSS स्कूल टेक्स्ट वाली किताब है उसमें कोट किया है। जो हाई कमिश्नर थे ब्रिटेन के इंडिया में इंडिपेंडेंस के बाद, 15 अगस्त के बाद, 30 सितंबर को वो अपनी लेटर में लिखते हैं कि एक पूरी साजिश बनाई गई है, और वो वर्ड जो यूज करते हैं कू, मतलब तख्ता पलटना, कि इसमें RSS Hindu Mahasabha के लोग हैं और इनका समर्थन कर रहे हैं जो सैनिक तौर से पंजाब के जो राज्य थे, अकाली प्रधान जो याद राज्य थे, जैसे कि पटियाला, नाभा, जींद और फिरोजपुर, और दिल्ली के बिल्कुल बगल में अलवर और भरतपुर, इनके जो राजा थे ये भी इनका समर्थन करते थे।
हम्म हम्म हम्म। तख्ता पलट। हम्म हम्म। फिरोजपुर। हम्म
तो एक पूरी ये एक साजिश थी। और अलवर के जो प्राइम मिनिस्टर थे, उन दिनों में प्राइम मिनिस्टर बोला जाता था, जो दीवान था उसको, वो तो आ, महासभा के लीडर थे एन बी खरे, बहुत जाने हुए।
हम्म हम्म
रेफ्यूजीज को लाकर मुसलमानों के घर में घुसाना, जो मुसलमान कुछ दिनों के लिए हुमायूं टूम्ब और पुराना किला के कैंप में जो बेचारे चले गए थे, उनको घुसाना और उनके बीच में एक जिसको कहते हैं ना कट्टरता और कटुता, बिटरनेस की जो फीलिंग है, वो बढ़ानी। चांदनी चौक के जो इलाका था पूरा, फतेहपुरी की जो मस्जिद थी, वहाँ उसके ऊपर आर्य समाज के झंडे फहराए गए।
हम्म
मस्जिदों के अंदर जाकर लोग जाके रहने लगे अपनी पूरी गाय भैंस वगैरह सबको साथ लेने के लिए। इसको लेके Nehru जी बहुत परेशान हुए और उन्होंने बहुत साफ कहा कि नहीं, ये मस्जिद जो है ये मतलब बिल्कुल इनको फ्री किया जाए और ये मतलब इस्लाम का जो मतलब उसकी जो प्रैक्टिस है इसके बीच में रोक नहीं होनी चाहिए। तो मेरा कहने का मतलब है ये केवल एक ये नहीं था जो वो कहते हैं कि हम रेफ्यूजीज़ को हेल्प कर रहे थे, बिल्कुल नहीं। उनकी पूरी सोच थी। और बी एम बिरला ने एक खत लिखा था 5 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को सरदार पटेल को कि अब जबकि हम देख रहे हैं, क्योंकि 3 जून को ऐलान हो गया था कि दो देश बनेंगे, माउंटबैटन अवार्ड जो बोलते हैं, और तो उन्होंने कहा कि अब तो ऐलान हो गया है, दो देश बन रहे हैं और पाकिस्तान जो है वो थियोक्रेटिक राज होगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, हाँ मुसलमान देश होगा।
हम्म हम्म यानी वो एक मुसलमान देश होगा।
तो उन्होंने कहा मुसलमान देश नहीं, सिर्फ इस्लाम प्रधान देश होगा, इस्लामिक स्टेट।
हम्म हम्म
तो कहा ये जायज़ नहीं है कि हम भी जो है हिंदुस्तान को, भारत को एक हिंदू दे, देश जो है राज, उसका हम ऐलान कर दें।
पाकिस्तान बना दें। हम्म।
और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है रवि जी कि हम Nehru को कहते हैं कि वो सेक्युलर थे और पटेल को आजकल बीजेपी RSS वाले सभी अपनी तरफ खींचने की कोशिश करते हैं, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ये पटेल भी बिल्कुल सेक्युलर थे और पटेल ने कहा ये कभी भी नहीं हो सकता, and the state must exist for all regardless of caste and creed.
ये जो एक Partition का चैप्टर है, लेकिन इसके बाद में एक और जो चैप्टर है जिसे जिसका नाम है इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस, जिसमें देश के बनने की पूरी कहानी है कि किस तरीके से पूरा देश बनेगा।
बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
उसमें भाषाई आंदोलनों का भी जिक्र है, है ना, कि किस तरीके से भाषा के आधार पे जो है पूरे आंदोलन चले।
हम्म हम्म। हम्म।
पहले आंध्र का आंदोलन हुआ, फिर तमिलनाडु और बाकी जो राज्य थे, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन बना।
बिल्कुल।
अ, ये भी अब नहीं पढ़ेंगे। तो अ, क्यों अ, मैं ये कहूँ कि फिर मैं उसी सवाल पे आता हूँ कि अ, ये जो आंदोलन है वो क्यों पढ़ाए जाने चाहिए अ, किसी भी स्टूडेंट को, या ये इनको Text Books में लाने का जो है प्राइमरी रीजन क्या आपको समझ में आता है, क्या था?
हम्म। हम्म। देखिए, इसमें तीन सब्जेक्ट हैं जैसे आपने कहा।
हम्म
सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण, नंबर दो पर प्लानिंग और नंबर तीन पर लिंग्विस्टिक स्टेट्स का गठन।
हम्म हम्म
कॉन्स्टिट्यूशन की जहाँ तक रचना की बात है, इसमें जो RSS महासभा के लीडर थे, किसी का भी योगदान कोई सराहनीय नहीं था। कंस्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स जो हम पढ़ते हैं, उसमें बहुत क्लियर है कि अंबेडकर जी, जिनका पूरा सोशल जस्टिस को लेके जो सारा एक सोच है, जो सामाजिक न्याय को लेकर, सामाजिक इक्वालिटी को लेकर, वो पूरी जो सोच है, वो ऑब्स्क्यूरेंटिस्ट जो पिछड़ा हुआ एक पूरा कंजर्वेटिव जो एक तबका था जो कि RSS Hindu Mahasabha वाला है, वो अंबेडकर को तो कतई नहीं चाहते थे कि उसका रोल लोगों के मन में आए।
हम्म। न्याय को लेकर। हम्म।
दूसरा रोल किसका अच्छा था? Nehru जी का रोल था, पटेल का रोल था, ये भी इनको बिल्कुल पसंद नहीं कि ये बातें आए। वो नहीं चाहते क्योंकि आज की डेट में अगर आप देखें तो जबकि एग्जीक्यूटिव तो उन्हीं के हाथ में है, जो जुडिशरी है वहाँ भी बहुत कमजोरियाँ हम देख रहे हैं, वो भी सत्ता के साथ जाते हैं। तो एक कॉन्स्टिट्यूशन जो एक हमारा संविधान है, वो एक ऐसी हमारे पास एक रिसोर्स ऐसा रह गया है जो कि सिर्फ माइनॉरिटी के लोग नहीं, जो कि हम सब लोग ऐसे उसको पकड़ के बैठते हैं ये सोच के कि संविधान के अकॉर्डिंग जो है देश चलता रहे। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण एक रिसोर्स है हमारे पास। हमारे आंदोलन जो है वो भी उससे मोटिवेट होते हैं।
हम्म।
तो वो तो आज की जो रेजीम है वो कतई नहीं चाहती। आज की रेजीम जो है वो रिजर्वेशन के खिलाफ है, ऑफिशियली नहीं है, लेकिन अगर RSS की जो बातें अगर देखें तो पूरा उनका जो डोमिनेशन है, उनकी जो एक सोशल बेस है, वो तो उच्च जो कास्ट के लोग, जाति के लोग हैं उसी में है।
हम्म। जातियाँ हम्म।
तभी उनको इतनी तकलीफ हुई थी कि जो दूसरी बुक थी politics वाली, जिसमें महात्मा गांधी के वध का और हत्या का पूरा वर्णन था, जो पॉलिटिकल साइंस वाली, उसमें से उन्होंने वर्ड ब्राह्मण हटा दिया।
हम्म। हम्म।
उसमें से उन्होंने हम्म, वो Godse के बारे में वो हटा दिया कि वो एक ग्रुप था जो ब्राह्मण पुणे में थे।
Godse की जाति हटा दी। Godse की गोड
अब क्यों ना लोगों, अब ये बात कहते हैं, एक मजाक वाली बात है, प्रोफेसर रोमिला थापर जो कि इतनी बड़ी इतिहासकार हैं और मैं गर्व से कहती हूँ कि मेरी अध्यापक रही हैं जेएनयू में, तो उन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही एक आर्टिकल में रिसेंटली। उन्होंने कहा ये कहते हैं कि ये रैशनलाइजेशन है और इसलिए किया जा रहा है कि क्योंकि कोविड हुआ।
हम्म।
उन्होंने कहा शायद ये रैशनलाइजेशन और रैशनिंग इन दोनों <laughs> शब्द के बीच में कंफ्यूज हो गए हैं कि रैशनिंग का मतलब होता है कम करना, कम कर देना।
हम्म। कम कर देना।
तो कहते हैं ऐसे लग रहा है कि उन्होंने सोचा कि थोड़ा राशन करके हम थोड़ी थोड़ी इंफॉर्मेशन दें।
हम्म।
तो बात उन्होंने ये रेज की थी कि अगर हमें कंटेंट कम करना है तो एक वर्ड ब्राह्मण हटाने से क्या हो जाएगा?
एफ
अच्छा एक और चीज बहुत इंटरेस्टिंग है वहां पे, उन्होंने क्या हटाया है शब्द?
हम्म।
Godse का जो एसोसिएशन था, जो Hindu Mahasabha के साथ, RSS के साथ, दोनों के साथ था।
RSS के साथ, Hindu Mahasabha के
और किसने उनको, उनके राजनीतिक, उनका जो जीवन था जब वो प्रचारक बने, और शुरुआत किसके हाथों हुई? Savarkar जी के हाथों।
Savarkar सेक्रेटरी भी थे वो तो,
सेक्रेटरी थे Savarkar जी ने उनको पांच हजार रुपए दिए कि एक अखबार शुरू करें जिसका नाम था अग्रानी, और बाद में चल के हिंदू आउटलुक भी उसका नाम रहा, लेकिन अग्रानी और हिंदू राष्ट्र दो नाम थे उसके।
अग्रणी
वो चाहते हैं कि इसका पूरा इसके ऊपर लीपापोती की जाए।
हो जाए, हम्म।
क्योंकि क्यों? क्योंकि जो क्रांतिवीर Savarkar हैं, काला पानी वगैरह के का, वो चाहते हैं बस वही छवि जो है वो लोगों के मन में आए। जो Savarkar सन जब से वो माफी मांगी उन्होंने, तीन तीन बारी माफी मांगी और बाहर आए और रत्नागिरी में पूरा अंग्रेजों के साथ वो रहे और उसके बाद Hindu Mahasabha के प्रेसिडेंट रहे, और जीवनलाल कपूर कमीशन ने ये साबित किया 1966 में कि वो इस साजिश के पूरे हिस्सेदार थे गांधी हत्या के। केवल एक ही बात रह गई थी कि जो टेक्निकल पॉइंट था, और सभी लोग उस समय आ, वो थे, वकील थे, आ, सरदार पटेल भी वकील थे, तो वो क्या बात थी कि अगर एक अप्रूवर की टेस्टमनी है, दिगंबर बाडगे थे जिन्होंने वो अप्रूवर बन गए थे, तो उन्होंने कहा अप्रूवर की टेस्टमनी पे केवल ये बात नहीं रखी जा सकती है, उसके और आ, आना चाहिए एविडेंस।
हम्म। रिलाई नहीं। हम्म।
66 में आप पूछेंगे कैसे ये बात आई, क्योंकि तब तक Savarkar जी की मृत्यु हो चुकी थी और अब वही दो लोग जो उनके अनुयायी थे उनको अब कोई झिझक नहीं थी, क्योंकि उनके जो मेंटर थे वो अब रहे नहीं। अब उन्होंने आकर बता दिया कि किस तरह से सारी साजिश जो थी, पिस्तौल को ग्वालियर से लाना, ये करना, Savarkar जी के घर में सब कुछ होना, तो ये सारी बात बिल्कुल सामने आ गई।
तो अब आते हैं,
अब क्यों चाहेंगे मोदी जी और क्यों चाहेंगे जो आज की जो रजीम है, वो क्यों चाहेंगे कि ये जो जो कहते हैं ना मुश्किल एक सत्य है उनकी पार्टी के बारे में और उनकी पार्टी के साथ जुड़ी हुई पार्टियों के बारे में, मैं दोनों को अलग नहीं मानती। ये तो एक बिल्कुल टेक्निकल सी चीज़ है।
तो अब आते हैं आखिरी सवाल पे। आपकी जो किताब है ना वो RSS पे है, स्कूल की किताबों पे है और स्कूलों पर भी है।
हम्म।
तो RSS जो है वो सरस्वती शिशु शिशु मंदिर चलाता है, विद्या भारती स्कूल चलाता है। एक समय में जो है उन्नीस सौ निन्यानवे का फिगर है कि तकरीबन ये चौदह हज़ार विद्या भारती स्कूल चलाते थे, अस्सी हज़ार टीचर्स थे, अठारह लाख जो है स्टूडेंट्स थे।
हम्म, हम्म।
आर एस हाँ बहुत संक्षिप्त में अगर मैं दो मिनट में आपसे चाहूँ कि RSS के लिए ये इतना जो है, ये सारी चीज़ें इतनी ज़रूरी क्यों है कि वो स्कूल के Text Books में बदलाव चाहते हैं, वो स्कूलों को चलाते हैं, इसको कैसे आप एक्सप्लेन करेंगी?
अब तो बहुत बढ़ गए होंगे। हम्म। बहुत सिंपल है।
हम्म।
एजुकेशन, शिक्षा और ख़ासकर इतिहास का बोध, ये किस तरह से आपके नागरिक आपके कल को चल के बनेंगे, ये इनके बेसिस पे एक पूरा एक ढाला जाता है एक बच्चे को, उसकी पूरी जो समझ है वो टेक्स्ट बुक से, बुक से जो वो बचपन से पढ़ते हैं कि एक सेक्युलर देश हो हमारा, वहाँ पे एक टॉलरेंस की पूरी एक परंपरा है, गांधी जी किस तरह से उस परंपरा को बरकरार रखते हुए कैसे उन्होंने अपनी जान की उन्होंने बाजी लगाई, उन्होंने पूरा बलिदान दिया। Nehru जी ने किस तरह से, आपने पूछा था प्लानिंग के बारे में, लिंग्विस्टिक स्टेट्स बने, सब कुछ हुआ, एक पूरा ढांचा जो है ये उस समय का बनाया गया। और आज भी ये जो पूरी एक स्ट्रक्चर है ये क्यों इम्पोर्टेंट है, ये आज की जो दकियानूसी जो सरकार और उसके पीछे जो उसका पूरा RSS का जो एक पूरा ढांचा है, ये चाहते हैं कि बच्चों के माइंड्स जो हैं, बच्चों के मन जो है, उनमें एक विष घोला जाए कि मुसलमान जो है वो गंदा है, वो इस तरह का है, वो आपकी औरतों को, आपकी बहनों को वो जिहाद करके वो उनको ले जाना चाहता है, उनका इतिहास बिल्कुल गलत इतिहास है। तो पूरा एक एक ऐसे समाज, एक ऐसी सोच मैं कहूँगी, एक ऐसे चिंतन का गठन करना चाहते हैं, एक ऐसा सिटीजन नागरिक बनाना चाहते हैं। और उसके लिए ये Text Books, ये शिशु मंदिर, ये विद्या भारती, ये सब उसके ही एक, इसको कहेंगे एक वेपन्स जो हैं ये उनके हाथ में है, शस्त्र है।
शुक्रिया मैम बात करने के लिए। तो ये थी Sucheta Mahajan. बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ क्लिक के साथ।